बिहार के मुझजफरपुर में स्वास्ते विभाग का जीवो गरीब कानामा सामने आया है जहां सड़क दुरगटना में घायल मरीज के तूटे पैर में प्लास्टर कर प्लेट लगाने की जुगे काटन बाद दिया गया है इस पूरे ही मामले की जानगारी के बाद SKMCH की अधिक्षक डॉक्टर विभा ने कहा कि अब इलाज किया जाएगा और इसके लिए डॉक्टर को निर्देश दिया गया है प्लेट की जुगे पैर में काटून को बांधने के सम्मंध में डॉक्टर और पारामेडिकल स्टाफ से पूस्ताच की जाएगी तो वहीं उत्तर बिहार की सबसे बड़ी अस्पताल अपने बहतर इलाज के लिए भले ही बड़े-बड़े दावे करती हो लेकिन यहां मरीजों के इलाज में किस तरह की उदानसीनता बढ़ती जा रही है ये तो मरीजों को देखकर पता चलता है बतादे की बीते दिनों जिले में बाइक एक्सिडेंट में बुरी तरह घायल हुए जिले के मीनापूर में बरांडा में जोलिया के नितीश को भरती कराये गया था और उसके बाय पैर की हड़ी फ्रेक्चर थी लेकिन इस मरीज को डॉक्टर ने पैर में प्लेट लगा कर प्लास्टर को करने की बजाए तूटे पैर को काटून से बांध कर बैंड़ेज कर दिया और ऐसे में लापरवाई का इस तरह उधारन कई है इस मामले की जानकारी के बाद हरकत में आई मेडिकल कॉलेज की प्रिशासन ने कहा कि इस प्रकार के कारे मरीज के साथ बरदाश नहीं किया जाएगा SKMCH की अध्यक्ष डॉक्टर विभा ने कहा अब जल्द ही मरीज का इलाज किया जाएगा और इसके लिए डॉक्टर को निर्देश दिया गया है प्लेट की जगे पैर में कार्टून को बांधने के समबन्ध में डॉक्टर और पारामेडिकल स्टाफ से पूस्ताच की जाएगी क्यों इस तरह का कारे की जाएगा और इस मामले की जाच करके कारवाई की जाएगी फिलाल खबरों में बिस इतना ही बागे देश रदुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही है भारत एक्स्प्रेस